कि नमस्कार दोस्तों आप देख रहें नस्पी नियूस मैं चन्दन स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में जी हैं आज हम मुझूद है दिल्ली के जंतरमंतर जहां इंद्रप्रस्त विस्व हिंदू परीसर दिल्ली द्वारा जंतरमंतर पर धन्नपरदर्शन रखा गया है और यह दर्णा परदर्शन जो पाकिस्तान में दो लड़कियां करके धरम परिवर्तन कर रहे थे उसके विरोध में किया गया है तो आएक करते हैं लोगों से बात्चित क्या है इनकी मांगे कमानत रड़क स्रेट लुचिए हिए गखेज लेंन को किस छीज को लेगा आपको लीन बेरे उनकी के वांद्न से पाकिस्तान में जिस प्रेकार से हमारे आल्पसं elo हिंदूां रहा है वहां हिंदुआ का कोई परिवार सुर्चत रही बेड़ी सुर्चत रही इसलाम की जो हीन माने सकता है पाकिस्तान में पूरे बिसमें जानी इसलाम के लोग है प्रश्ट भूमी आतक्रवास से हैं कि बस हमारे अलबा दूसरे की जिनी का दिकान नहीं परंत जो राष् घ्रश्ट वारे लोगों को समझाएगा इसलिए हम जानना चाहते हैं कि आज मान वाधिकार के लोग कहा गए मानवता की बात करते सब्सक्राइब करने वाला है इसलिए हम पूरे एक तो पूरे विश्व के लोगों से अगरे करते हैं कि अभी लंब वहां हिंदू समाई पर जो अत्या चार होगा से बंद किया जाए और हम अपनी सरकार से और वहां के सरकार से भी कहते हैं कि हमारे हिंदू को हमें बापस करते हो यहां से अपने कटिमों ले ले जाओ एक तुम सुरच्छा नहीं जै सकते हो हमारे कोई भी समारी काम है कि पूरे विश्व में कहीं भी हिंदू समान्य के साथ कुछ अनायाचार होता सकी आवाज उठाए सरकार को जागर्त करें पूरे विश्व के भी समय संग्यान लिए हिंदू कहीं भी नहीं हमारा बंदू है हमारे अपना सूजन है इस उसको सुरच्छा प्रदान होन पाकिस्तान में हिंदू के साथ दुराचार हो रहा है इसके लिए हमें आप आ रहा है इसको तरह चाट रहा है इसलाम की पेश्ट भूमे में आता है जितने मदर से चलते उसमें सब्सक्राइब करें उसको और समी दर्व के लोगा तो पड़े हमारे संस्क्राइब द्याले हैं मदर्सों में बिना मुस्लमान का कुछ दूसर नहीं पर सकता कुछ पूल पुट्टी खुल जाईगा पढ़ाते कुछ नहीं है राश्च द्रहु के लावा मानव द्रहु के लावा कुछ और पी पढ़ा नहीं जाता इसलिए शितने मदर से चलना है उन पर सरकार कांकुस होना चाहिए जोती शर्प बजरंग दल का नहीं है पहले तुम आपको यह बता दो यह पूरा भी है और इसमें बजरंग दल भी है और सारे काफी मतलब तो किन चीजों की आप भी देख रहे हैं कि रोज इतने सारे मैसिज आ रहे हैं आप मीडिया के तुम आ रहे हैं से कुछ है पाकिस्तान में 45 दिन के अंदर जो 29 लड़कियों का उपहरण हुआ और इसके बाद उनको जबर्दस्ति इसलाम कभून करवाया थिया हम उनके जो अधिकार हैं उनके अधिकारों के लिए यहां पे इस तरह का विद्रो प्रटेशन कर रहे हैं तो इस परदर्चन से कुछ होगा रहा है उनके अंदर एक आक्रोश है वहां का हिंदू अकेला नहीं है पूरा समाज पूरा विश्भू उन हिंदू के साथ और यहां का हिंदू उनके साथ हर पल हर जब कि यहीं बताया कि यह सारा संगठन है और संगठी तो कि अगर बाहर से 10 करोड हिंदू है यहां पर हिंदू है और समय समय पर हर संगठन हर संस्थाएं हर यहां के जो लोग है चाहिए वह कोई भी हिंदू है वह उनका सहयोग करती है लेकिन एक दम में खाली है अकेला इंदू जब तक पूरे समाज पूरे भारत का हिंदू ही कठा नहीं होगा तो तक तक हम इस चीज़ को कर करते रहेंगे और खोशिश रहेगी कि कम से कम अपना जो हिंदू है उनके अंदर एक भाव उपन हो कि हमारा हिंदू अकेला नहीं है कहीं पर भी चाहिए वह बारत में रहने वाला है चाहिए कश्मीर हिंदू है वहीं से भी है